हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो लोग? हमारे चुके एक नई वीडियो के साथ। और आज की वीडियो हम बताने वाले हैं कि जो अपना Result आ चुका है बी बी एस सी वाले स्टूडेंट्स सभी ने देख लिया होगा, अपना Result चेक कर लिया होगा। जो छत्रपति शिवाजी महाराज UNIVERSITY के जो भी स्टूडेंट्स हैं उनका Result आ चुका है। आ, दो तीन दो दिन पहले ही आ चुका है और जिसने Result देख लिया है, अगर नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से डायरेक्ट आप अपने Result को देख पाएंगे और आप ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाकर देख सकते हैं। तो बात कर लेते हैं कि अपना Result जो आया है उसमें Percentage किस प्रकार से निकालते हैं उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे फर्स्ट semester सेकंड semester के दोनों के एक साथ देखने को यहाँ पे मिल जाता है जो Result में, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे तो ये आपको फर्स्ट semester का ये रहा Result, ठीक है, और सेकंड semester का Result यहाँ है, ठीक है। तो बात करते हैं कि Percentage दोनों को मिला के किस प्रकार से देखेंगे और जो आपकी फर्स्ट semester सेकंड semester की जो Percentage है वो कैसे निकालेंगे। तो यहाँ पे आपने देखा होगा एस जी पी दिया है, ये यहाँ से अपनी Percentage निकालते हैं। और बात कर लेते हैं जो ग्रेड पॉइंट, ये जो ग्रेड अवार्ड दी ग्रेड अवार्ड दिए गए हैं, ग्रेड लेटर भी कह सकते हैं इन्हें, और ये आपके ग्रेड पॉइंट ये किस प्रकार से आपको कितने नंबर पे मिलते हैं उसके बारे में आज वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे Result में यहाँ देखेंगे कि कुछ स्टूडेंट पास हुए हैं और प्रमोटेड किए गए हैं, उसके बारे में बात करेंगे। देखिए जो आपके ग्रेड लेटर ये आपके दिए गए हैं किस प्रकार से यहाँ पे दिए जाएंगे और ये ग्रेड पॉइंट दिए गए हैं कितने नंबर से आपको यहाँ पे मिलेंगे। देखिए जो आपके 91 से नंबर है, 91 से आपके प्लस हैं, वहाँ पे आपको ग्रेड पॉइंट टेन दिया जाएगा और वहाँ पे आपको ग्रेड लेटर जो ग्रेड लेटर होगा वो ओ दिया जाएगा, ठीक है। अगर नाइन आपके जो 81 से अधिक नंबर हैं तो आपका ग्रेड पॉइंट कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, और जो आपका ग्रेड लेटर होगा वो कितना हो जाएगा, जिसे ग्रेड अवार्ड भी कहते हैं, ठीक है, तो ए प्लस हो जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ पे देखेंगे एट कब मिलेगा, जब आपका सेवेंटी वन से एट्टी के बीच में होगा तो आपका ए प्लस मिलेगा। इसी प्रकार से देखेंगे सेवन सिक्स फाइव फोर और फोर कब मिलेगा, जब आप यहाँ पे पास होंगे ओनली, यानी आपके 33 नंबर से 40 के बीच में नंबर होंगे तो वहाँ पे आप पास होंगे और एवरेज के हिसाब से आपके नंबर आ रहे हैं तो यहाँ पे सी दिया जाएगा, और जिसमें आपके 41 से नंबर आपके 50 के बीच में होंगे, ठीक है। यहाँ पे अगर आप एक चीज़ गौर करेंगे तो 33 से आपके नंबर कम है, यानी आपके 32, 0 से 32 के बीच में नंबर हैं तो वहाँ पे आप फेल हो जाएंगे, ठीक है। क्या हो जाएंगे आपके वहाँ पे फेल हो जाएंगे। अभी किसी के सब्जेक्ट में आपके आ, जो आपका जो ग्रेड पॉइंट ग्रेड लेटर दिए हैं अवार्ड में, वहाँ पे आपको एफ बना है तो वहाँ उसमें सब्जेक्ट में फेल है, लेकिन नीचे आपको दिया है प्रमोटेड करके दिया जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पे आपको क्या होगा, यदि आप एक या दो सब्जेक्ट में फेल होते हैं तो वहाँ पे आपको प्रमोटेड कर दिया जाएगा, जिसके बाद जो जिस सब्जेक्ट में आप फेल हुए हैं उसका री एग्ज़ाम देना पड़ेगा आपको बाद में, ठीक है। तो UNIVERSITY डिसाइड करेगी और उसमें आपको चार्ज भी लगेगा, जितना पैसा रुपये लगेगा वो आपको बैक पेपर में, तो ठीक है, वो दोबारा देना पड़ेगा जिसमें भी आप फेल होते हैं। तो यदि आपके 33 से नंबर कम आते हैं तो आप वहाँ पे फेल हो जाएंगे, और एबसेंट होंगे तो एबसेंट लिखा दिया जाएगा, यहाँ पे ए भी लिखा हो। क्वालिफाई नॉट क्वालिफाई उन सब्जेक्ट में दिखा जाता है जिनका ग्रेड पॉइंट आपको नहीं दिया जाता है, जैसे कि आपका एनवायरमेंटल हुआ, first food nutrition and hygiene, first aid and health के जो एग्ज़ाम होते हैं उसमें आपको जो क्वालिफाई नॉट क्वालिफाई करके दिया जाता है, जिसमें आप क्वालिफाई होंगे तो क्यू आपको दिखाई देगा लिखा, और एन क्यू मतलब नॉट क्वालिफाई होंगे, ठीक है। तो पास का मतलब यहाँ पे क्या है, तैंतीस से आपके चालीस नंबर जिस सब्जेक्ट में आपका ग्रेड पॉइंट दिए जाते हैं। तो यहाँ पे आप इस सारी जानकारी आपको मिल गई होगी कि आपके जो एस जी पी है उसमें कितने का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके वहाँ पे Percentage, जैसे कि सी जी पी ए क्या है आपका, जो टोटल करके आपके जो फर्स्ट semester और सेकंड semester दोनों को मिला के जो आपकी Percentage बन रही है वो सी जी पी ए में दी है, और सी जी पी ए का मल्टीप्लाई आप नाइन पॉइंट फाइव में करते हैं तो आपकी टोटल Percentage निकल के आ जाती है। तो वही जानकारी मैं यहाँ पे देख देने वाला हूँ। और आप यहाँ पे देखेंगे कि आपकी जो श्रेणी किस प्रकार से होगी। यदि आपका जो सी जी पी ए है वो सिक्स पॉइंट फाइव जीरो से अधिक है और टेन से कम है, यानी सिक्स पॉइंट फाइव जीरो से अधिक होगी तो आप वो प्रथम श्रेणी में आएंगे, और सेकेंड श्रेणी में कब आएंगे, जब आपका फाइव पॉइंट जीरो जीरो अथवा आ, मतलब फाइव पॉइंट जीरो जीरो से अधिक होंगे और सिक्स पॉइंट फाइव जीरो से कम होंगी जो सी जी पी ए, तो वहाँ पे आपका वहाँ आप द्वितीय श्रेणी में आएंगे, ठीक है। तृतीय श्रेणी में कब आएंगे, जब आपका जो सी जी पी ए है वो आपका फोर पॉइंट जीरो जीरो से आ, आपका फाइव पॉइंट जीरो जीरो से कम है और चार पॉइंट जीरो से अधिक होगा, ठीक है, या चार पॉइंट जीरो जीरो है या इससे अधिक है और पाँच से कम है तो वहाँ पे आप तृतीय श्रेणी में आएंगे। तो वही जानकारी यहाँ पे दे दी थी। तो इसके बाद देख लेते हैं आपकी जो आपकी फर्स्ट semester सेकंड semester किस प्रकार से परसेंट निकाली, वो मैं अभी आपको मैंने बताई। सी जी पी ए मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल परसेंट निकल के आएगी, और S G P A multiply करेंगे तो आपकी जो semester वाइज Percentage निकल के आई, जैसे कि यहाँ फर्स्ट semester दिया है, इसमें आप एस जी पी ए का मल्टी एस जी पी ए में यदि आप नाइन पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे तो जो Percentage निकल के आएगी वो आपकी फर्स्ट semester की Percentage निकल के आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पास लिखाई दिखेगा और प्रमोटेड कब लिखाई लिखा दिखाई देगा, जब आप किसी समय सब्जेक्ट में फेल हो जाते हैं। तो यहाँ पे जो आपके ग्रेड अवार्ड दिए गए हैं उसमें आपको कहीं भी एफ दिखा दिखाई दे तो वहाँ पे फेल हो जाते हैं। इसी प्रकार से जो आपको ग्रेड पॉइंट दिए गए हैं, टेन दिया है मतलब वो आपको मिला है ग्रेड लेटर, और इस प्रकार से यहाँ पे सेवन सिक्स दिए गए तो आपको जानकारी ये मिल गई होगी, ठीक है। देख लेते सेकंड semester में जो आपका Result आया उसमें आपको सी जी पी और एस जी पी ए दो दिया है, ठीक है। तो एस जी पी ए में यदि आप नाइन पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, तो आपका जो सेकंड semester की Percentage निकल के आएगी। यदि आप दोनों semester की मिला के Percentage निकाल जाते हैं, जो आपकी एवरेज Percentage निकल के आई वो कितनी है, तो उसमें आप सी जी सी जी पी ए जो दिया है उसमें आप नाइन पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपकी Percentage निकल के आ जाएगी जितनी भी होगी, ठीक है। और जैसे ही आपके थर्ड semester का एग्ज़ाम कंप्लीट होते हैं तो वहाँ पर भी आपको इसी पॉइंट दिए जाएंगे, तो उसमें आपको जो Percentage निकालनी है वो इसी प्रकार से आप निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे जो देखेंगे पास हुए हैं तो मतलब कि आप यहाँ पे प्रोमोटेड दो लिखे होंगे, यहाँ पे पास और प्रोमोटेड, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पे कहीं भी फेल एफ लिखा हुआ है, ठीक है, ग्रेड अवार्ड जो आपका ग्रेड पॉइंट है लेटर है तो वहाँ पर एफ लिखा है तो आप वहाँ प्रमोटेड कर दिया जाएगा आपको, ठीक है। जो इसका एग्ज़ाम आप जिस एग्ज़ाम में जिस सब्जेक्ट में भी आप फेल हुए हैं तो वहाँ पे आपको दोबारा एग्ज़ाम देना पड़ेगा।
तो ये थी कुछ जानकारी। तो आई ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।